Hello students, welcome to the नवभार्ती स्टडी सर्किल. Today we start importance of plants and animals. इस चैप्टर में हम plants और animals की हमारे daily life में क्या importance है उसके बारे में पढ़ेंगे. ठीक है? तो start करते हैं. First topic है हमारे पास spices, मतलब मसाले. हमारे daily life में हम कितने तरह के मसाले यूज करते हैं जैसे चाय में, सबजे वगरे में हैं, लहसुन है, जीरा है, लॉंग है. ये सब क्या हैं? मसाले हैं. और हम इनका daily life में यूज करते हैं. तो इन मसालों से हमें क्या-क्या मिलता है जो हमारे बाड़ी के लिए अच्छा होता है. तो plants also provide various spices. It contains high portion of fat, protein, carbohydrate. ये जो मसाले हैं, इन में fat होता है, proteins होते हैं, और carbohydrates होते हैं. It also contains mineral and micronutrients and also have antioxidant properties. और इन में क्या-क्या properties होती हैं, इन में minerals भी होते हैं, और कुछ ऐसे nutrients भी होते हैं. और क्या होता इसमें? इसमें antioxidant की property होती हैं. और इन मसालों में कौन-कौन से आएंगे? जैसे केरेडे मॉम है, कौरियंडर है, क्यूमीन है, क्लोव, रैड पेपर, गार्लिक, फैनल, टैमरिन, सेलरी और मिन्ट. ये सब क्या हैं? ये मसाले हैं, जिन में लाल मिर्च, इलाइची, लॉंग, काली मिर्च, इमली, जीरा, लहसुन ये सब आते हैं. तो इन से हमें फेट, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और मिन्रल्स मिलते हैं. ये मसाले हमें कहां से मिलते हैं? ये हमें प्लांट से मिलते हैं. Next है oils, oils वगर अभी हमें कहां से मिलते हैं, plants से मिलते हैं और इनमें क्या क्या होता है इनमें fat होती हैं, जो भी oil वगर हैं, गी हैं, इन से हमें fat मिलती हैं Plants provides various oils, plants हमें बहुत तरह के oils देते हैं, जो हमें cooking में, painting में, fuel की तरह हैं या फिर lubrication में कामाते हैं Lubrication क्या होता है? जैसे कोई machine वागगर है, वो jam हो जाती है. तो उनमें, जब हम oil डालते हैं, तो उनका जो surface है, वो चिक्ना हो جाता है. तो कोई भी surface को चिक्ना करने के लिए, या उस machine को ढग से गाम करवाने के लिए, जो oil डाला जाता है, या जो liquid डाला जाता है उसको बोलता है lubricants ठीक है तो oils में कौन-कौन से oil हम daily life में यूज़ करते हैं जैसे cannellola oil है मतलब राई का जो तेल है olive oils, sunflower oil, castor oil जिसको हम अरंडी का तेल कहते हैं coconut oil, grap seed oil, walnut oil, peanut oil जिसको मुंखफली का तेल कहते हैं wheat germ oil and avocado oil ये इस तरह के कुछ example है oils के जो हमारे daily life में हमें काम में आते हैं और ये भी हमें किस से मिलते हैं? प्लांट से मिलते हैं अब next topic है legumes, legumes क्या होते हैं? जो फलीदार पोधे होते हैं उनको legumes कहा जाता है plants also provided legumes which are important sources of protein, dietary fibers, carbohydrates, dietary minerals जो फलीदार पोधे होते हैं उनसे हमें protein मिलता है, fibers मिलते हैं और carbohydrate और minerals मिलते हैं ठीक है? तो ये भी हमारे body के लिए बहुत जरूरी होते हैं क्योंकि हमें ये इतने सारे nutrients देते हैं जैसे इनके example है kidney beans, kidney beans को क्या बोलते हैं? जैसे moat या राजमा है, उनको kidney beans कहा जाता है फिर है lima beans जो फलीदार पोधे हैं या जो फलिया हैं उनको lima beans कहा जाता है फिर next दे रखा है moong beans, moong की दाल, black grams, काले चने, broad beans, field beans, rice beans ये कुछ जो फलीदार पोधे हैं उनके example हैं तो याद रखना इनसे हमें क्या मिलता है protein, mineral, carbohydrate और fibers next है हमारे पास fruits आपको पता है कि plants से हमें क्या मिलते हैं, fruits भी मिलते हैं जिन में क्या होता है, fiber होता है, vitamin C होता है और water होता है fruits are commercially valuable as human food, eaten both fresh and gems, marmalade, manufacture fruits, cakes, ice cream, muffins, fruit juices, beverage manufacturing इसका मतलब है fruits जो है, वो काफे तरह से काम में आते हैं यह तो आप उनका jam बना के खा सकते हो, यह फिर आप उनको food की तरह खा सकते हो यह फिर juice की तरह उनको use कर सकते हो, उनकी ice cream या cakes बना के खा सकते हो तो इनसे याद रखना fruits जो हैं उनसे हमें fibers मिलते हैं, vitamin C मिलता है और water मिलता है Next topic है हमारे पास vegetables Vegetables भी हमें plants से मिलती है Plants provide us various vegetables Vegetables are important sources of nutrients, potassium, dietary fibers, folic acids, vitamin A and vitamin C जैसे गाजर है, उससे हमें क्या मिलेगा, vitamin A मिलेगा और जो खटे फल होते हैं, उनसे हमें क्या मिलता है, vitamin C जैसे मिर्च है, मिर्च से भी हमें क्या मिलता है, vitamin C मिलता है और vegetable भी हमें किस से मिलती है, plants से मिलती है तो यह जो chapter है, इसमें हम इसी के बारें बात करेंगे कि plants और animals हमारे daily life में किस तरह से important role निभाते है Next है, dried fruits Dry fruits को क्या कहा जाता है, सुखे मेवे या सुखे फल जिसमें first दे रखा है example, apricots Apricots क्या होता है, खुबानी, dates, खजूर, fix, अंजीर, peaches, आडू, reeds जो मतलब पिशला भाग होता है न उनका और जैसे दे रखा है, prions और resins यह क्या होता है, किशमेश है, जैसे सुखे मेवे है इनसे भी हमें क्या मिलता है, fibers मिलते है और यह हमारे body के लिए जरूरी भी होते है next दे रखा है, kriels kriels क्या होते है, kriels को कहा जाता है अनाच cereals are the important sources of plant food for human and livestock they contain high percentage of carbohydrate, fat and protein यह human के भी काम आते है और जो मवेशी वगरे है पशुधन जो है, उनके भी काम में आते है और जो cells है, अनाच है, उनसे हमें क्या मिलता है carbohydrate, fat, protein these are the important cells, wheat, maize, rye, rice, barley, oats जैसे है, मकाजो, rye, jai, अनाच, यह सब क्या है इनसे हमें carbohydrate, fat और proteins मिलते है next है, natural colorant natural colorant क्या होते है ऐसे natural objects जिनसे color दिया जता है या dye, ठीक है तो इनसे क्या होता है जो भी मतलब, जैसे कपड़े हैं, उनको रंग करने के लिए इनका यूज किया जाता है plants also sources of the natural dyes जो natural dyes हैं उनका यूज किया जाता है और यह हमें कहां से मिलती है यह हमें plant से मिलती है from the ancient time natural dye for used for coloration of various subtrates इसमें कहा गया है कि जैसे पुराने जमाने में इनी natural colorant का यूज डाई की तरह किया जाता था कपड़ों को रंगने में natural colorant obtained from different sources of plants such as और यह जो natural colorant है यह हमें कहां से मिलते हैं यह root से भी मिल सकते हैं leaves से भी मिल सकते हैं बार्क तने से भी मिल सकते हैं flowers से भी मिल सकते हैं और बीजों से भी मिल सकते हैं they provide various color which used for coloration और इनमें अलग-अलग तरह के हमें color मिलते हैं नुक्सान दे chemical नहीं होते हैं non-toxic and bio-degradable और इनमें कोई भी ऐसा chemical नहीं होता है जो toxic हो, honey का रखो और यह bio-degradable भी होते हैं तो next है हमारे पास perfume perfume जो है वो किस-किस से मिलकर बने होते हैं यह कुछ ऐसे smell वाले flowers होते हैं जिनमें अच्छी smell आती है उनके जो leaves है उनसे रस निकालके perfume बनाया जाता है तो यह perfume जो है उनको बनाने के लिए भी हम किस पे depend हैं? plants पे oil obtained from the different parts used for making perfumes और इनमें बहुत सारे तरह के oil भी यूज़ किया जाते हैं perfume को बनाने में जैसे कुछ एक्जामपल दे रखे हैं Rosa, Damascena, Jasmine, Mimosa, Orange Oil और Tuberois, Flower और Rosemary इन सब से क्या बनाया जाता है? perfume बनाया जाता है यह plants के नाम है जिनसे oil के त्रिव या फिर इनकी जो leaves हैं उनके त्रिव पर्फिव बनाया जाता है अब next है juices juices is a drink made from the extraction of the natural liquid from plant, products, vegetables and fruits जो juices हैं वो हमें किस से मिलते हैं? vegetables और fruits से और यह जो vegetable और fruit है वो भी हमें किस से मिल रहे हैं? plant से मिल रहे हैं तो juice वगर के लिए भी हम plant पर depend हैं जैसे अलग-अलग तरह के juice है apple juice, banana juice ठीक है? pineapple juice, papaya juice इन सब से हमें किया मिलते हैं? इन में vitamins होते हैं folic acid होते हैं minerals होते हैं और fat होते हैं अब next topic देखते हैं next है medicines in the different parts of plants like stem, root, leaf, flower and fruits the chemicals of medical use are present जो अलग-अलग parts होते हैं plant के चाहें वो root हो, stem हो, leaf हो, fruit हो उन में कुछ ऐसे chemicals भी होते हैं जो medical purpose की तरह use किये जाते हैं so they are used for medical purpose also so some men medical plants are as follows यहाँ पे कुछ examples दे रखे हैं उन plants के जिनको medicine की तरह use किया जाता है next topic है biofuels biofuels क्या होते हैं ऐसे इधन या फिर ऐसे fuels जो हमें nature से मिले हों उनको बोलते हैं biofuels plants also sources of biofuels जो plants हैं उनसे हमें fuels भी मिलते हैं जैसे alcohol है, vegetable oils है, bioethanol है यह सब किसमें हमें help करते हैं जैसे कोई vehicle हैं उनमें fuel के तरह यह use किये जाते हैं it is widely used in Brazil and United States जो other countries है जैसे Brazil है, United States है उनमें bioethanol यह vegetable oils का use जादा किया जाता है और यह biofuels हमें किस से मिलते हैं plants से मिलते हैं next है sugars जो चीनी है, वो भी हमें कहां से मिलते हैं plants से मिलती है जैसे शरकरा है, ठीक है वो भी हमें किस से मिलती है, plants से जैसे गन्ने की plants होते हैं fruits होते हैं, कुछ ऐसे जिनमें sugar पाई जाती है या फिर कुछ ऐसी vegetables भी होती है जिनमें शुगर पाई जाती है जिसे sugar beet है, fruits है, vegetables है ठीक है तो ये भी important source होते हैं sugars के next है utensils, utensils मतलब क्या होता है बर्तन, बहुत सारी ऐसी चीज़े होती है जो plants की लकडियों से मिलकर बनी होती है बहुत सारी ऐसे बर्तन हम घर में use करते हैं जो लकडियों से बने होते हैं तो लकडिया हमें कहां से मिल रही है, plants से मिल रही है तो हम कह सकते हैं कि utensils बनाने में भी plants का use किया जाता है, plants are also used for making various utensils which used for various purposes और ऐसे अलग अलग तरह के utensils बनाया जाते हैं जो अलग अलग purpose के लिए use किये जाते हैं next है soil fertility या फिर मृद्दा का उपजावपन ठीक है, जैसे कोई plant है उसके पत्ते सूख जाते और वो नीचे गिर जाते हैं ठीक है वो कई टाइम तक नीचे गिरे रहते हैं और मिट्टी में मिलने लग जाते हैं तो वहाँ क्या बन जाती है वो जो soil है उसका fertility लेवल या उसका उपजावपन जो है वो भड़ जाता है तो इस तरह से plants soil की fertility बढ़ाने में भी यूज आते हैं plants by dropping fruits, leaves, provide humus to soil which ultimately increase soil fertility जैसे अगर fruits गिर जाएं, leaves गिर जाएं, उसके पत्तिया गिर जाएं तो वो क्या करवाते हैं वो soil को humus को provide करवाते हैं और क्या होता है इससे उसकी जो fertility है उपजावपन है वो increase होने लगता है तो इस तरह से plants soil fertility में भी use किये जाते हैं अब next है gases balance plants maintain the balance of gases such as carbon dioxide and oxygen in the atmosphere plant important role निभाते हैं किसका gas balance करने का यह किसको balance करते हैं atmosphere में carbon dioxide और oxygen की balance को करते हैं अब है कि किस तरह से यह process की जाती है तो जब हम सांस लेते हैं तो सांस के थ्रिव हमें कौनसी यूज की जाती है हमारे द्वारा oxygen हमारे जो body है उसके लिए कौनसी जो gas है वो helpful होती है oxygen और हम जब breathe को excrete out करते हैं तब हम carbon dioxide gas छोडते हैं उसी की तरह plants करते हैं plant क्या करते हैं वो carbon dioxide को लेते हैं और oxygen को छोडते हैं तो plants also help keep the balance of gases in the atmosphere और इस process को क्या बोला जाता है इस process को photosynthesis process भी कहा जाता है क्यों क्योंकि इसी की तरह करती है वो plants जो है वो अपना खाना बनाते हैं plants को खाना बनाने के लिए क्या चाहिए होता है carbon dioxide और water sunlight ठीक है यह कुछ important उसके content होते हैं जो उसको चाहिए होते हैं और इसी के थ्रू क्या होगा जब यह पूरी process हो जाएगी तो water के थ्रू oxygen बाहर निकलेगी और plants को खाना बनाने के लिए कौंसी oxygen जीए carbon dioxide और carbon dioxide कहां से जाएगी हम जब सांस लेंगे और फिर सांस छोडेंगे तब हमारे body में से कौंसी gas निकलती है carbon dioxide इस तरह से human और plants के ब नेक्स्ट है prevent soil erosion soil erosion होता है म्रदा छरण ठीक है जो मिट्टी है जैसे कोई तेज आंधी तूफान आते हैं या फिर बहुत ज़्यादा बारिश होती है तो मिट्टी बहकर एक जगह से दूसरे जगह पर चली जाती है उसको बोलते है soil erosion ठीक है तो यह जो plants है वो soil erosion को बहने स taking place for soil erosion को होने से रोकते हैं कैसे जो plants है उनकी roots जो है वो failure हती है वो मिट्टी के बहाव को कम कर देती है तो हम कह सकते हैं कि it prevents soil erosion को कम करते हैं यह उनको बहने से रोक देते हैं क्योंकि इनकी जो roots है वह जमीन में अच्छे तरीके से failure होती हैं और ये एक दूसरी को protect करके रखती है इसलिए इस condition में soil erosion कम होता है तो एक ये अच्छा तरीका भी हो सकता है soil erosion को कम करने का कि बहुत सारे plants लगाओगे तो soil erosion जो है वो कम हो जाएगा अब next है ecological balance ecological balance किस तरह से बनेगा it support rainfall by starting the process of transpiration यहाँ पर किसके बारे में बात हो रही है plants के बारे में plants क्या करते है rainfall को support करते हैं कौन सी process से transpiration की process से it reduce the heat from atmosphere and prevent from drying up moisture in the atmosphere जो plants है वो क्या करेंगे जैसे sunlight आ रही है उससे heat बहुत जादा बढ़ जाती है तो plants आपने देखा होगा कि जब आपको पेड़ है उसके नीचे बैठते हो तो आपको थोड़ा कम heat लगती है क्यों क्योंकि पेड़ों के नीचे जो ठंड़क का ऐसास होता है हमें तो यह क्या कर रहें यह ecological balance बना रहे है अगर बहुत जादा heat हो रही है तो उसको balance करते हैं उसको reduce कर देते हैं कम कर देते हैं और क्या करते है moisture को increase कर देते हैं तो इस तरह से वो ecological balance बनाते हैं नेक्स्ट है fuels जैसे लकडी हैं लकडी को हम एक fuel की तरह यूज करते हैं हम लकडी पर लकडियों को जलाके पाने गरम करते हैं तो एक तरह से इसका use क्या हो गया fuel की तरह यूज हो गया नेक्स्ट है Fodder, Fodder क्या होता है? Fodder को कहा जाता है चारा जो पश्रू होते हैं या जो एनिमल्स होते हैं उनको खाने के लिए जो प्लांट्स दिये जाते हैं उनको बोलते हैं Fodder Plants provided various fodder which are mostly used for animal, livestock and various purpose और और भी तरह के कई परपस होते हैं जिनके Fodder का use किया जाता है जैसे agro seeds, poa, loyum, steepa ये कुछ example दे रखे हैं Fodders के जो एनिमल्स का use किया जाता है अब next topic है हमारे पास rubber, rubber का use कहां किया जाता है जोसे आपने देखा होगा rubber band है या फिर जो geometry box आता है उसमें जो हम rubber use करते हैं वो rubber है तो ये क्या होते हैं कुछ natural rubber भी होते हैं और कुछ synthetic rubber भी होते हैं natural rubber कौन से होंगे जो हमें nature से मिलते हैं तो natural rubber consists of polymers of the organic isoprene जो natural rubber होते हैं वो polymer से बनते हैं polymer कौन सा? isoprene with minor impurities of organic acid and water और इसमें क्या मिला होता है? बहुत ही कम quantity में impurity होती है किसकी organic acid और water की measure rubber producing plant is para rubber tree इनमें कुछ ऐसे plants हैं जिनसे बहुत ज़्यादा rubber निकाला जाता है उनमें है para rubber tree, kangoo, dandelion milk, lettuce, fiscus elastica, castilla elastica ये जो rubber के plants हैं उनके नाम दे रखे हैं अब next topic है हमारे पास timber तिमबर क्या होता है? commercial useful wood are called timber जैसे लकड़ी है उनका use commercial रूप से किया जाता है तो उनको हम नाम देते हैं timber timber used for different purposes such as timber का use बहुत सारे चीजों के लिए किया जाता है जैसे boat या ship बनाने में, carts और carriages बनाने में, furniture बनाने में तो इस तरह लकड़ी का use है वो commercial तरीके से हो रहा है व्यापार की तरह हो रहा है तो उसको नाम देते हैं timber जैसे इसके example दे रखे हैं कि यह किस किस purpose में काम आते हैं match box बनाने में, box बनाने में, pencils बनाने में, picture frame जो हम घरों में frame रखते हैं उनको बनाने में, railway carries बनाने में, rifle parts में, shuttles में, wagon buildings में, sports goods जो sports के समान होते हैं जी से bat है, इनको बनाने में, toys बनाने में, बहुत सारे ऐसी चीजे हैं जिनको, जिनका लकड़ी से बनती है और इनका use timber की तरह किया जाता है मतलब commercial use किया जाता है next है Lumber, Lumber किसे कहा जाता है, जो काट की चीजे होती है जो लकड़ी की चीजे होती है जिनसे बहुत सुन्दर तरीके से हम कुछ सजावटी सामान या कोई सजावटी चीज़ बना सकते हैं उनको बोला जाता है LUMBER Timber that is used for building purpose जैसे हमने timber का use किसके लिए क्या building purpose से किया कुछ बनाने के लिए क्या घर की तरह तो उसको बोलेंगे हम LUMBER जैसे इस picture में दिखा रखा है लकडियों का use करके एक सुन्दर सा घर बना रखा है तो इस घर को हम क्या बोलेंगे LUMBER जब लकडियों का use कोई building purpose के लिए किया जाता है तो उसको हम नाम देते हैं LUMBER Next है Shed and Shelter जो plants हैं उनका use Shed और Shelter में भी किया जाता है Shed मतलब चाया और Shelter मतलब रहने का इस्थान तो plants provide sheds for pedestrians and travelers जो पदी आतरी होते हैं जो पैदल चलते रहते हैं उनको बहुत ज़्यादा दूप लगती हैं तो कई बार हम क्या करते हैं पैडों के नीचे खड़े हो जाते हैं तो पेड हमें क्या देते हैं चाया देते हैं फिर दे रखा है Plants also provide shelter for stray animals from scorching heat, wind, rain ठीक है इसमें कहा गया है कि plants जो है वो एक shelter की तरह या एक घर की तरह भी काम करते हैं कैसे जैसे animals वगर हैं वो बाहर घूमते रहते हैं जब बहुत ज़्यादा उनकी गर्मी लगती है या उनको आराम करना होता है तो पेड की छाओ में आके सो जाते हैं या फिर बहुत ज़्यादा चल रही है बारिश चल रही है तो पेड के नीचे ठेर जाते हैं तो जो ठेरने की जगा होती है उनको तो हम shelter कहते हैं तो इसलिए कहा गया है कि जो plants हैं वो shed और shelter दोनों के परपस से भी काम आते हैं अब है Ornamental Purpose Ornamental Purpose क्या होता है Plants also grown as Ornamental Purpose Such as Acesia, Orichlorophyens ये कुछ examples दे रखे हैं Ornamental Purpose से उगाए हुए plants का ये क्या होते हैं दिखने में बहुत सुन्दर होते हैं इनके जो flowers होते हैं वो अलग-अलग तरके और बहुत सुन्दर तरके होते हैं तो इनको सजावटी तरीके से भी यूज किया जाता है कि सजावट के लिए इनको उगाया जाता है Next है Resins Plants produces resins which are secreted from resins ducts Resins ducts present in leaves stem and bark Resins क्या होते हैं सिक्चिपा गॉम जैसा liquid होता है ठीक है जो हमें किस से मिलता है resin ducts से होता है Plants में बहुत साइड़क्ट होती हैं उनके थ्रू ये liquid निकलता है और ये leaves में हो सकता है stems में हो सकता है या bark से हो सकता है Resins used for the preparation of following things जो resins है वो किस-किस काम में आता है medicine के purpose से भी उसको use किया जाता है perfume भी बनाये जाते है plastics भी बनाये जाते है और जो printer inks होती है printing machine में जो ink काम में आती है उसको भी बनाये जाता है जैसे oil cloth है lilonium है preparation of fixatives है incenses है sealing wax है इनको बनाने में भी resins का use किया जाता है आपने कही तरह के गौंद देखे होंगे जो मिठाई वगर हमें भी डालते है जिनसे लड़ू भी बनाये जाते है तो यह सब हमें किस से मिलते है यह भी हमें plant से मिलते है next है wax plants also provide wax which is used for making following things candle, cerozylon, ellipenum, coperencia, cerebera यह कुछ wax के types दे रखे है और उनके examples दे रखे है बहुत सारी जो waxes है वो हमें nature से मिलती है plants से मिलती है जिनका हम use करते है तो यह कुछ examples थे कि plants हमारे लिए क्यों जरूरी है और यह कहां कहां हमें काम में आते हैं next है fungicides fungicides I biological chemical compounds जो fungicides होते हैं मतलब यह कवक नाशी होते हैं जो fungus हैं उनको नस्ट कर देते हैं उनको बोलते हैं fungicides जिसे आपने देखा होगा जो खेत वगरे में काम करते हैं वो क्या करते हैं अपने जो पौदे हैं या फसल है उनको बचाने के लिए उनमें कुछ chemicals का चिड़काव कर देते हैं वो natural भी हो सकते हैं और synthetic भी हो सकते हैं तो fungicides भी उसी तरह के कुछ compounds होते हैं जो किसके काम में आते हैं जो fungus को kill करने में या उनको मारने में काम आते हैं plants produces such chemicals which are can be used as fungicides जिसे tea tree oil है, neem bean है, citronula oil है, organo oil है, monosirin है ये कुछ example है fungicides के मतलब fungus को मारने के next है biopesticides biopesticide is a formulation made from natural occurring substance in plants ये हमें nature से ही मिलते हैं they are non-toxic and eco-friendly ये जहरीले नहीं होते और eco-friendly होते हैं used to control pest and fungal pathogens और इनका use किसली किया जाते हैं इनका use फसलों में छिड़काव करने के लिए किया जाते हैं ताकि उन पर कोई कीट या कोई भी बैक्टीरिया वगरे ना लगें और ये सबसे मैन बात यात रखना ये non-toxic होते हैं ये फसलों को नुकसान नहीं पहुंचाते हैं biopesticides नेक्स्ट है फाइबर्स आपने सुना ओगा जैसे कोटन है वो क्या है ? फाइबर है तो बहुत सारे ऐसे फाइबर है जो हमें नेचर से मिलते हैं मतलब plants से मिलते हैं या एनिमल से मिलते हैं तो उनको हम कहते हैं natural fibers. Plants provide fibers which are used for manufacturing clothes, ropes, mattings. और यह जो fibers हैं जो हमें plants एनिमल के थ्रू मिल रहे हैं उनसे हम क्या क्या बना सकते हैं? Ropes, रसियां बना सकते हैं, जो चटाई वगर हैं वो बना सकते हैं और coffin का यूज होता है, जिसे bag वगर बना लेते हैं, कोई mage push बना लेते हैं, तो इस तरह से जो fibers हैं उनके बहुत सारी यूज होते हैं, following plants which are provide fibers, यहां पे कुछ plants के नाम दे रखे हैं जिनसे हमें fibers मिलते हैं. नेक्स्ट है sources of oxygen, यह सबसे man point है, जो plants हैं वो सबसे बड़ा source होता है oxygen का, हमें सबस्टाद oxygen किसे मिलती है, plants के थूँ मिलती है, human consume 550 liter oxygen per day, जो human है वो एक दिन में 550 liter oxygen को consume कर लेता है, 100 feet tree, 18 diameter its base produces 6000 pounds of oxygen, अगर कोई पेड़ है, वो 100 feet लंबा है, और उसका जो diameter है, उसका जो व्यास है, अगर वो 18 हैं, तो वो कितने pounds oxygen को generate करेगा, वो produce करेगा 6000 pounds of oxygen, यह कुछ facts है plants के बारे में, On average, one tree produces nearly 260 pounds of oxygen each year, एक जो normal plant होता है, वो एक साल में 260 pounds oxygen को produce करता है, तो आज की class में हमने plants की importance के बारे में जाना, next class में हम animals की importance के बारे में बात करेंगे, तो thank you, have a nice day.